नमस्कार, स्वागत है आपका News Launcher पे। मैं हूं ashok wankhede, लेकर आया हूं आपका अपना कार्यक्रम the direct hit. आज तो सत्ता पक्ष ने डायरेक्ट हिट किया जब नए संसद भवन में गणेश चतुर्थी के इस उपलक्ष्य में पहले दिन वुमन रिजर्वेशन बिल, महिला आरक्षण बिल ले आए। इसे उन्होंने नए नाम से इंट्रोड्यूस किया, nari shakti vandan adhiniyam. प्रधानमंत्री जी ने अपने उद्बोधन में भी कहा कि हमारी महिलाएं विभिन्न क्षेत्रों में जब आगे चल जा रही हैं, कंधे से कंधा लड़ा के इस देश के लिए, विकास के लिए काम कर रही हैं, तो फिर देश की नीति निर्धारण में उनका, उनकी हिस्सेदारी बढ़नी चाहिए। तैंतीस प्रतिशत महिला सांसद अब दिखेगी संसद में और विधान सभाओं में, विधान परिषदों में। हमारे यहाँ वर्तमान में अठहत्तर महिला सांसद हैं, सभी राजनीतिक दलों के पकड़ के। रिजर्वेशन के बाद ये एक सौ इक्यासी होगी। इस विशेष सत्र में ये बिल लाया गया, लेकिन इस बिल में यदि मैं अपने दृष्टि से देखूं, विश्लेषित करूं, तो राजनीति ज़्यादा और इस बिल का जो पर्पज़ है वो कम दिखाई देता है। वैसे तो उन्नीस सौ चौहत्तर में पहली बार महिलाओं की स्थिति का आकलन करने के लिए जो समिति बनी, उसने इस बात का जिक्र किया था कि महिलाओं के लिए आधी नहीं, कम से कम एक तिहाई सीटें रिजर्व करनी होगी। दो हज़ार दस में मनमोहन सिंह सरकार ने ये बिल राज्यसभा में पारित किया, लेकिन लोकसभा में जब ये बिल इंट्रोड्यूस होना था, उसके पहले समाजवादी पार्टी, आरएलडी, इन लोगों ने इतना हंगामा किया, सरकार गिराने की धमकी दी और ये बिल पेश नहीं हो पाया। इस सरकार ने ये कह दिया कि ये बिल हम लेके आएंगे, लोकसभा में इंट्रोड्यूस करेंगे। बहुत सारे राजकीय दल भी, कांग्रेस जिन्होंने ये बिल लाया ओरिजिनली, जो महिलाओं के आरक्षण के बारे में बिल लाने वाली पार्टी कांग्रेस है, उन्होंने आधा काम पूरा भी किया राज्यसभा में। अब एक काम बचा था लोकसभा में, वो भाजपा सरकार पूरा कर रही है। और उसमें बड़ा क्लियर कट है कि कोटे में कोटा दिया जाएगा, इसके मायने ये है कि अभी हमारे संसद भवन में या संसद में जो शेड्यूल्ड ट्राइब आदिवासी जनजाति के लिए जो सीटें रिजर्व है, उसमें भी तैंतीस प्रतिशत। उदाहरण के तौर पे यदि शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब की पचास सीटें होगी, शेड्यूल ट्राइब की पचास सीटें होगी, तो उसका तैंतीस प्रतिशत सोलह सत्रह सीटें उस पचास सीटों में महिलाओं के लिए रिजर्व होगी। इसका मतलब जहाँ शेड्यूल ट्राइब है वहाँ जो उनका रिजर्वेशन है, उस रिजर्वेशन का तैंतीस प्रतिशत महिलाओं के लिए, शेड्यूल कास्ट जो पिछड़ी जनजाति है उनके लिए जो रिजर्व सीट है, आरक्षित सीट, उसमें तैंतीस प्रतिशत अलग से महिलाओं के लिए आरक्षित की जाएगी। और फिर बाकी बची हुई जो जनरल सीटें हैं उसमें भी तैंतीस प्रतिशत बची हुई सीटों के अनुपात में दी जाएगी। तो कुल पूरे संसद में आपको तैंतीस प्रतिशत महिलाएँ दिखेंगी। विचार अच्छा है, सोच अच्छा है, लेकिन वाकई हमारे देश में जहाँ पंचायती राज में ये आरक्षण लागू है, वहाँ स्थिति क्या है? हमारे यहाँ सरपंच महिला है तो उसका पति सरपंच पति कहलाता है और ज़्यादातर चीज़ें अपने हाथ में रखता है। कई जगह जब सीट रिजर्व हो जाती महिला के लिए, जो पुरुष दावेदार होता है उस सीट का, वो अपने पत्नी को वहाँ लड़वा जा लड़वा देता है और फिर पूरा कंट्रोल वो करता है। जैसे बिहार में राबड़ी जी को लालू जी ने अपने पत्नी को मुख्यमंत्री तो बनाया था, लेकिन वो घरेलू महिला, उसे उसकी सरकार लालू यादव ही चला रहे थे। ऐसा ही कुछ ग्रामीण क्षेत्रों में दिखाई देता है। यदि वाकई महिलाओं को आरक्षित ही करना है तो महिलाओं को जो हमारे यहाँ जॉब्स हैं, जो नौकरियाँ हैं, उसमें महिलाओं को उसी अनुपात में, जिस अनुपात में ये सांसद की बात कर रहे हैं, उसी अनुपात में यदि महिलाओं को तैंतीस प्रतिशत रिजर्वेशन दे तो बहुत सारी महिलाएँ नौकरी पाने के लिए सामने आएगी।
यदि वो आर्थिक रूप से अपने पैरों पे खड़ी हो जाती हैं तो फिर राजनीतिक सोच विचार भी वो कर सकती है। यदि आर्थिक रूप से वो अपने पति पे निर्भर है तो फिर राजनीतिक सोच भी उसे मजबूर करती है कि वो पति के ही सोच से चले। तो हमें तो अभी महिलाओं के लिए बहुत सारी चीज़ें करनी है। हम अपने आप को अमृतकाल तो कहते हैं, लेकिन क्या वाकई अमृतकाल में पचहत्तर साल में हमने देश में पूर्ण रूप से बदलाव लाया है? नहीं लाया। अब इस बिल की भी बात मैं करूं तो ये बिल वो नहीं है कि जैसा आपने अभी इंट्रोड्यूस किया, पास हो गया और तुरंत अगले चुनाव से ये लागू होगा, नहीं। इसके बाद जनगणना होगी, जनगणना के हिसाब से परिसीमन होगा सीटों का। हो सकता है लोकसभा की सीटें बढ़ाई भी जाएगी बढ़ती हुई जनगणना के अनुसार। उसके अनुपात में फिर एस सी एस टी का भी कोटा बढ़ेगा, उसके अनुपात में फिर महिलाओं की सीट रिजर्व की जाएगी। पहला फेज पंद्रह साल का है। पंद्रह साल के बाद फिर से एक बार लोकसभा इसको रिवाइज करेगी। और मुझे लगता है उस पंद्रह साल इसलिए दिए हैं कि हर पाँच साल के चुनाव में ये जो तैंतीस प्रतिशत कोटा है ये अलग-अलग कॉन्स्टिट्यूंसी में यदि चिन्हित होता है तो धीरे-धीरे तैंतीस, तैंतीस और तैंतीस करें तो करीब करीब सौ प्रतिशत पंद्रह साल में हर सीट से एक बार महिला जीत के आ सकती है। उसके बाद लोकसभा इसको रिव्यू करेगी। लेकिन यदि कोई ये सोचता है कि आज ये बिल पास हो गया तो हमको मिल जाएगा, ये बिल अभी यथार्थ पे उतारने के लिए बहुत सारा समय है। इसी के बीच जब जनगणना होगी उसको लेके बहुत भयानक द्वंद्व है। यदि जातिगत जनगणना हुई तो फिर ओबीसी भी इसमें अपना शेयर मांगेंगे, तो फिर क्या schedule tribe, schedule caste, OBC, minorities और फिर जनरल, ये क्लास बनेंगे। क्योंकि विपक्ष दल का जो गठबंधन है इंडिया, वो लगातार जातिगत जनगणना की बात करता है। बिहार में तो ये शुरू भी हुआ है। कुल मिला के ये बिल तो आएगा, पास भी होगा, लेकिन इसके लागू करने का जो प्रोसेस है वो इतना लंबा है कि इसमें कम से कम मुझे बहुत समय अभी दिखाई देता है। लेकिन फिर प्रधानमंत्री जी को इतनी जल्दी क्या थी ये बिल लाने की?
ये जल्दी इसलिए थी कि आने वाले चुनाव में इस देश की आधी आबादी पे वो इस बात को अपने साथ लाने का पक्ष प्रयास कर सकते हैं कि देखिए मैंने आपके लिए महिला आरक्षण बिल लाया। लेकिन फिर आधी आबादी भी ये भी देखती है कि आरक्षण के नाम से जाने वाली महिलाएँ वाकई राजनीतिक सोच बोझ रखते हुए अपने क्षेत्र का पूर्ण रूप से प्रतिनिधित्व करती हैं या फिर अपने पति का प्रतिनिधित्व करती है, अपने पिता का प्रतिनिधित्व करती है, अपने ससुर का प्रतिनिधित्व करती है, जिनके जगह ये महिला सीट रिजर्व हो गई है। अक्सर तो दिखाई यही देता है। आज महिला बिल को लेके भाजपा ये क्रेडिट ले रही है कि उन्होंने एक ऐतिहासिक निर्णय लिया। ऐतिहासिक निर्णय तो है, लेकिन इस ऐतिहासिक निर्णय का यदि इतिहास देखा जाए तो भाजपा ने तो थाली किचन में बनने के बाद बाहर परोसी है। थाली के व्यंजन तो पूरे पिछले कई सालों से अलग-अलग राजनीतिक दल बना रहे थे। तो आज सबको लगता है ऐतिहासिक फैसला है, लेकिन मुझे लगता है कि ये एक कहावत है अंग्रेजी में, there is a gap between the lip and the cup. जब आप चाय का कप पीते लेते हो पीने के लिए, तो जब तक आप ओठों को लगा के चाय की चुस्की नहीं लेते तब तक वो चाय आपकी नहीं है। कई बार चाय मुंह पे आते आते कुछ प्रावधान बीच में व्याधान, व्यवधान आते हैं और फिर चाय नहीं पीते पी पाते। इसीलिए कहते हैं कि there is a gap between the lip and the cup. तो अभी टेबल हुआ है, पारित होगा, लेकिन प्रैक्टिकली लागू होने के लिए अभी बहुत समय है और उसके बीच में पता नहीं और क्या मांग निकलेगी और इसके लिए क्या घमासान होगा। आज इतना ही, कल फिर आता हूँ किसी विषय के साथ। तब तक के लिए नमस्कार। देखते रहिएगा the news launcher.